आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए वो मुद्दा अमेरिकी चुनाव से जुड़ा हुआ है। डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति रहे, अभी चुनाव हार चुके हैं, हालांकि हार मानने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन चुनाव हार चुके हैं। 20 नवंबर को बाइडन शपथ लेंगे राष्ट्रपति के पद के तौर पर। ऐसे में सवाल यह उठता है कि डोनाल्ड ट्रंप ने हारते हारते भी एक रिकॉर्ड बना दिया। कुछ रिकॉर्ड ऐसे होते हैं जो जीत करके बनाए जाते हैं, कुछ रिकॉर्ड ऐसे होते हैं जो हार करके भी बना लिए जाते हैं। दरअसल पिछले 28 साल में ऐसा कारनामा कभी नहीं हुआ जो डोनाल्ड ट्रंप ने करके दिखा दिया। वो कारनामा एक धब्बा है डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप दोबारा से राष्ट्रपति नहीं बन पाए हैं। अमेरिका के अंदर राष्ट्रपति का कार्यकाल 4 साल का होता है। 2016 में कमान संभाली थी डोनाल्ड ट्रंप ने और 2016 में कमान संभाली थी जब बराक ओबामा ने अपना कार्यकाल पूरा किया था। उन्नीस के बाद ये ऐसा पहली बार हुआ है जब कोई राष्ट्रपति दूसरा टर्म न कर पाया हो, यानी कि एक ही बार के बाद व्हाइट हाउस से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया हो। उन्नीस में बिल क्लिंटन डेमोक्रेटिक पार्टी के राष्ट्रपति हुआ करते थे, उन्नीस में जीते थे, उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में जीते थे। बिल क्लिंटन के बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश ने कमान संभाली, रिपब्लिकन पार्टी के नेता थे जो डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी है। 2000 में चुनाव जीते, फिर 2004 में चुनाव जीते। उसके बाद 2000 चुनाव चार के बाद 2008 का जो चुनाव हुआ उसमें बराक ओबामा जो डेमोक्रेटिक पार्टी के नेता थे वो जीते। फिर 2012 में भी दोबारा से बराक ओबामा जीते और दो टर्म पूरे करने के बाद डोनाल्ड ट्रंप जो है 2016 का चुनाव जीते। अमेरिका में दो बार से ज़्यादा राष्ट्रपति नहीं बन सकते हैं, लेकिन आमतौर पर यह प्रक्रिया देखने को मिलती है कि कोई भी राष्ट्रपति दो टर्म तो पूरे कर ही लेता है। 1988 में जॉर्ज बुश राष्ट्रपति बने थे जो एक ही टर्म पूरा कर पाए थे। उसके बाद 1988 के बाद अब 2020 में डोनाल्ड ट्रंप ऐसे राष्ट्रपति बने हैं जो सिर्फ एक ही टर्म रहे और उन्हें दूसरा टर्म नहीं मिला है। यानी कि उन्नीस से लेकर के जितने भी राष्ट्रपति रहे उन सभी को दो दो बार देश की सेवा करने का मौका मिला, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप को अमेरिकन लोगों ने बाहर निकाल दिया है, उन्हें सेवा का मौका नहीं दिया है, जो कि अपने आप में एक रिकॉर्ड है। 28 साल बाद ऐसा कोई ऐतिहासिक कार्य हुआ है। आप इस रिकॉर्ड को किस तरह से देखते हैं, अपनी राय ज़रूर बताएं। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं, जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के इस एपिसोड में इतना ही। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।